धन्मनांतर रोकने विश्व हिंदू परिशद बजरंग दलने गाउं गाउं में धर्म परिवर्टन के खिलाफ मोचा खोल कर गाउं गाउं में जाकर सत्य सनातन धर्म का प्रचार कर रहे हैं और हनुमान चालिसा पाठ कर ग्रामिनों को हनुमान चालिसा की धार्मिक ग्रंथ का वितरन कर रहे हैं कल दिनांग एक जुलाई दीन शनिवार को गर्या बंजीले के ग्रामिन अंचल में बढ़ते धन्मनांतरन की समस्या को देखते हुए सर्व सनातनी समाज द्वारा आशुतो सिंग राजपुत की अगवाई में ग्राम पल्चायत मठिया के दुर्गा मंदिर में शाम पांच बजे करीब दो खंटे का धर्म जागुक्ता अफियान चलाए गया और अखंड हनुमान चालिसा का पाठ कर महा आठी करने की प्रशाद वित्रन कराये गया साथ ही ग्रामिनों को सनातन हिंदु धर्म के बारे में वस्तार से वर्णन किया गया और सभी ग्रामिनों को हन्मान 40 का वित्रन कर नित्य हन्मान 40 पाठ करने का संकल्प कराये गया। इसी बीच सनातन विरोधी धनमनांतरन कारी मिशनेरियों पर खुली चितावनी देती हुए कहा गया कि उनके द्वारा अगर धनमनांतरन का अधर्मिक कारी जल्द से जल्द नहीं रोका गया तो हम सभी सनातन्यों द्वारा शक्त शक्त इनके उपर कारवाई की जाएगी अभी माला से मना कर रहे हैं अग आगे चल कर भाला से मनाएंगे ऐसा तंच कस्ती हुई उनके द्वारा बयान दिया गया लुए उनको बर्गला के हिंदूोको कणवाट किया रहा है उनको दुसरे धर्मों में तब्दील किया जारा है तो उसके विरोध में और उसके सास्त हमारे खुद के सुनातन का प्रचार करने के लिए हैं और यह तो एक ही शुरुभात न्यू रखret है अब हम ये कारी तयार करके हमारे सभी सनातन प्रेमियों से मिल के जूल के अब एक नया आयाम लेके हम एक कारी अब इसको बड़े चड़के आगे बढ़ाएंगे यहां बताएंगे यह कारेकरम जो हकिन के द्वारा कराया जा रहा है सब्सक्राइब का सब्सक्राइब हैस्ट द्वाने?. कपट ग्राम मठ्या में रखा गया है यह संकल्पित रूट से रखा गया है कि जिस प्रकार से धर्वी लोग धर्म परिवर्तन के लिए अनेक अनेक स्थान पे हमारे हिंदु भाईयों को बर्गला कर धर्म परिवर्तन करवा रहे हैं वह जहां पहुंचेंगे धर्म 1 परिवर्तन कराने का परियास करेंगे वहां पर भी हमसे दुएगे और प्रत्यक इस्थान कि कार्य कर्टा वंदु और संकल्पित है कि अनुमाद करेंगे और वहां पे करेंगे और वहां के सनातनी बंदू को जगाने का यह संकल्प है और इसंकल्प को कम अंतर तक नहाने का प्रयाज करेंगे मैनपूर से स्वर सिंग यादव की रिपोर्ट पस्ते हिते रहे सीजी विजन टीवी